अस्सलाम जी फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है coupled oscillators. आज का ये हमारा टॉपिक है कि इसमें हम coupled oscillator with two spring with two masses बात करने की कोशिश करेंगे। ओके, तो ये हमारा OPTICS का लेक्चर है। क्यों हम लोगों ने एक सीरीज स्टार्ट की है OPTICS की। इस OPTICS में हमने इन तमाम टॉपिक्स पर पिछले वीडियोज़ में बात कर ली। अगर आप इस सीरीज़ को फॉलो कर रहे हैं तो बेस्ट, अगर नहीं फॉलो कर रहे कि आपके तो आपके जो मुतल्लिका टॉपिक्स हैं आप यहाँ से ले सकते हैं। डन हो गया। तो लास्ट वीडियो में हमने बात की थी Chromatic Aberration और Spherical Aberration के बारे में। आज हम इस लेक्चर नंबर ट्वेल्व का सी पार्ट है जिसमें हम बात करेंगे coupled coupled oscillator with two masses पर बात करने की कोशिश करेंगे। ओके, तो आइए स्टार्ट करते हैं टॉपिक के तौर पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले देखिए ये थ्योरी लिखी हुई है, consider two equal bodies not affected by gravity, each of mass m attached to the three springs, uh, each with spring constant k. And they are attached in the following manner forming a system that is physically symmetric. यानी कि ये देखें हमारे पास तीन हमारे पास क्या स्प्रिंग्स हैं, दो मैसेज एम वन एम टू, और एम वन का मैस एम टू के इक्वल है। ये हमारे पास जो ये और ये हमारे पास बॉर्डर हैं और ये फिक्स बॉर्डर हैं, ये अपनी जगह से हिलते नहीं हैं। डन हो गया। ये टू मैसेज है विद इक्वल मैसेज, ये थ्री स्प्रिंग्स है हमारे पास। ओके, और ये हमारे पास कांस्टेंट है कि, कि हमारे पास कांस्टेंट है। अब where the edge points are fixed at can not be move, यानी हमारे पास ये एजेस पॉइंट है। आगे की आगे क्या है कि हमारे पास we shall use x one to denote the horizontal displacement of the left mass, यानी कि जो हमारे पास होते हैं इस ये हमारे पास इसको हम एक्स वन के नाम से डिनोट करते हैं। ओके, जबकि इसको हम एक्स टू के नाम से डिनोट करेंगे। डन हो गया, ये लिखा हुआ है and x two denote the displacement displacement of the right mass. If one denotes acceleration, one denotes the acceleration second derivation of x t with respect to time as x double dot, the equation of motion are. ये जो इंपॉर्टेंट जो इक्वेशन हमारे पास वो ये हैं। ओके, ये देखो हमारे पास ये फर्स्ट मैच के लिए, ये हमारे पास सेकंड मैच के लिए। इधर हमने एम वन और एम टू नहीं देखा क्योंकि हमारे पास मैच इक्वल होते हैं। हमारे पास M one is equal to M two है और ये हमारे पास है, इसलिए हमने इसको हम एम के नाम इक्वल रख दिया है। अब हमें सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि अगर हम हमको सिंपल हार्मोनिक मोशन का पता है, सिंपल हार्मोनिक मोशन में हमें क्या किया, simple harmonic motion, simple harmonic motion में हमने एक फार्मूला स्टडी किया था कि जो हमारे एक्सेलरेशन होता है वो डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होता किसके, नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट के, यानी कि उसमें हमने न्यूटन लॉ को स्टडी किया होता था, न्यूटन सेकंड सेकंड लॉ, उस उसमें एफ इक्वल टू एम होता था हमारे पास, ओके, एम ए, और, और हुक्स लॉ को स्टडी करते थे सिंपल हार्मोनिक मोशन में, जो कि हमारे पास होता है F equal to negative K X, okay, इसको हम इस तरह इक्वल कर लेते थे। डन हो गया। तो अब देखें कि जो हमारे पास ए है, हमारे पास एक्स, ये तमाम बातें सिंपल हार्मोनिक मोशन में हम स्टडी कर रहे होते हैं। इन तमाम टॉपिक्स बातों का हमें पहले पता होना चाहिए। ओके हो गया। अब ये जो एक्सेलरेशन है, एक्सेलरेशन को हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं। ओके, तो अब देखें कि जो हमारे पास सिंपल हार्मोनिक मोशन में जो हमारे पास होता है, ये हमारे पास इक्वेशन होती थी, यानी कि जो एक्सेलरेशन होता है वो डायरेक्ट प्रोपोर्शनल नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट का होता था। ओके, यानी कि जो हमारे पास ये एक्सेलरेशन होता है ये किसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है। अभी मैथ्स को हम मैथ्स को इसमें मैथ्स के इक्वल है, इसका हम स्टडी कर रहे हैं। जो एक्सेलरेशन है वो नेगेटिव के एक्स है, एक्स हमारे पास डिस्प्लेसमेंट और ये स्प्रिंग कांस्टेंट होता है। ये सिंपल हार्मोनिक का फार्मूला है हमारे पास। तो सिमिलरली देखें इधर हमारे पास जो हमारे पास एक्स डॉट ए, ये हमारे पास, ये हमारे पास एक्सेलरेशन वन है, ये किसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है। अब जो हमारे पास ये पोर्शन है इसकी तो हमें बात समझ आ रही है कि ये सिंपल हार्मोनिक मोशन में हमने इसको स्टडी किया था नेगेटिव की एक्स, ये हमें बात समझ आ गई है। ओके, यानी कि ये देखें कि जब स्प्रिंग को ये इस साइड पर जंप करेगा, मूव करेगा, तो जो हमारे पास इस डिस्प्लेसमेंट की वजह से जो हमारे पास कांस्टेंट होगा वो हमारे पास यही होगा, ये वाला, यानी कि जो हमारे पास ये लिखा हुआ है ये वाला होगा। अब बात करते हैं ये पोर्शन कहाँ से आता है। देखें जैसे ही ये मैस एम इस तरह मूव करेगा, ये तो फिक्स रहेगा अपनी साइड पर ये वाली चीज़, तो ये मूव करेगा तो जो एम टू होगा ये भी मूव करेगा नेक्स्ट साइड पर। तो जब ये एम टू अपनी नेक्स्ट साइड पर मूव करेगा तो जो ये वाला होगा ना स्प्रिंग कांस्टेंट, इसमें रद्दबदल हो जाएगा। उस रद्दबदल को हम इस फॉर्म में लिखा हुआ है, ये देखें। ओके, अब इस फॉर्म को, यानी कि इस फॉर्म को हम एक और फॉर्म में लिख सकते हैं। इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं, नेगेटिव के एक्स वन, तो नेगेटिव के x one negative x two, इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं। अगर आप लिख ये लिख लीजिए, ये ये लिख एक ही बात है। ओके, तो इसको आप अगर हमने मल्टीपल किया तो मल्टीपल किया तो उसको फिर हमने ऐड कर दिया, तो इसको और इसको हम ऐड कर देंगे तो हमारे पास negative negative two K X one हो जाएगा। ओके, और ये सिंपल वैसे का वैसे ही आ जाएगा। सिमिलरली ऐसा ही होगा कि जब ये तो हमने जो इक्वेशन लिखी है ये तो हमने एम वन के लिए लिखी है, अगर हम एम टू के लिए देखें तो जैसे ये एम टू इस तरह मूव करेगा तो इसमें जो रद्दबदल होगा इस स्प्रिंग कांस्टेंट में, वो तो हमें सिंपल सा हमें इधर नज़र आ रहा है कि ये होगा। ओके, लेकिन जो ये होगा ये होगा, ये फर्स्ट स्प्रिंग कांस्टेंट में हमारे पास इस तरह होगा। ओके, तो इस, इस अब इस फॉर्म को हम इस तरह इस फॉर्म में लिख सकते हैं, negative K X two negative K X two negative K X one. Okay हो गया, इसको हम इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं। तो इस फिर वही हम इसको अंदर मल्टीपल करें तो नेगेटिव के जो हमारे पास ये वाला पोर्शन ये वाला पोर्शन आपस में ऐड हो जाएगा, तो ये वैसे का वैसे ही आ जाएगा। ये हमारे बुनियादी जो इक्वेशंस हैं ये हमारे पास आ चुकी हैं। ओके हो गया। अब ये हमारे पास मोशन की इक्वेशंस हैं। ओके, यानी कि, अ, coupled oscillator में विद Two Masses में जो हमारे पास मोशन की इक्वेशन है वो हमारे पास ये आ गया। इसको हम मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं इससे। ओके, तो इन इक्वेशन के सहारे का इसको हम मज़ीद मॉडिफाई करते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं। तो देखें कि जो हमारे पास क्या होगा कि जहाँ जहाँ हमारे पास एक्स वन है उधर हम ये पुट कर देंगे, ये वाला, जहाँ जहाँ हमारे पास एक्स टू है इधर हम ये पुट कर देंगे। कहाँ, इसमें एम वन और एम टू इक्वेशन में, यानी कि इस इक्वेशन में और इस, इस इक्वेशन में जहाँ जहाँ हमारे एक्स वन है वहाँ हम ये पुट कर देंगे, अ, एक्स टू की ये पुट कर देंगे तो हमारे पास ये बन जाएगा। ओके, तो देखिए हमारे पास ये जो हमारे पास ये है ये हमारे पास सेम है, तो सेम है तो इधर हमने ये, अ, फार्मूला अप्लाई किया। Since the exponential factor is common to all terms we omit it and simplify, यानी कि इस इक्वेशन को हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं, इस इक्वेशन इस फॉर्म में लिख सकते हैं। ये हमारे पास मॉडिफाई में आ चुकी हैं, अ, मोशन की इक्वेशन किस केस में, अ, two coupled oscillation with two, uh, mass spring constant. Okay हो गया। तो यही आज का हमारा टॉपिक था। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को इस वीडियो की, अ, समझ आ गई होगी। अगर फिर भी कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो कुछ कमेंट के में पूछ सकते हैं। और अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल Pak MN academy इसको अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक शेयर कर दें। जज़ाकल्लाह खैर। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।